हाय ARIES, मेष राशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपकी नेक्स्ट 15 डेज़ की रीडिंग करने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये एक टाइमलेस रीडिंग रहेगी, ठीक है। जब भी आप इस रीडिंग को देखेंगे उसके जो नेक्स्ट 15 डेज़ होंगे, आने वाले जो 15 दिन होंगे, उन पर ये रीडिंग अप्लाई होगी, ओके। और यस, इससे पहले कि आपकी रीडिंग को मैं स्टार्ट करूं, मैं एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूं। 14 फरवरी से, 14 फरवरी से टैरो लर्निंग कोर्स जो है वो स्टार्ट हो रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए टैरो कोर्स को लेकर के, तो उसके लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। और ये जो है लाइव क्लासेस रहेंगी, वीक में 2 दिन क्लासेस होंगी और इसमें आपको पीडीएफ वगैरह सब कुछ शेयर किया जाएगा। और इसमें सिर्फ और सिर्फ टैरो ही नहीं सिखाया जाएगा आपको, इसके अलावा भी बहुत चीज़ें जैसे कैंडल मैजिक और टैरो रेमेडीज़ आपको सब कुछ सिखाया जाएगा, टैरो स्पेल्स आपको सिखाए जाएंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड है, आपकी इंट्यूशन अगर आपको खींच रही है इस तरफ, तो प्लीज़ आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं व्हाट्सएप पर। तो यस, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। अब चलते हैं आपकी रीडिंग की तरफ। तो यस, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि रीडिंग स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ थोड़ी सी ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए। जिन भी डिवाइन शक्ति में आप बिलीव करते हैं उनसे प्रार्थना कीजिए कि इस वीडियो के माध्यम से आपको वो गाइड करें आने वाले अगले जो 15 दिन हैं उनके लिए मैसेजेस दें और अपनी इंट्यूशन से कनेक्टेड रहें, रिसीविंग मोड में रहें। आपको जो भी मैसेजेस यहाँ से रिसीव हो रहे हैं, जहाँ भी वो कनेक्ट कर रहे हैं, आप उन्हें वहाँ लेने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपकी इंट्यूशन ही बेहतर जानती है कि वो मैसेज कहाँ जाने हैं। ओके, तो यस, चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय माँ काली, जय गुरु जी, जय राधा रानी जी की। प्लीज़ बताएं जितने भी आपके बच्चे ARIES मेष राशि वाले इस वीडियो को देख रहे हैं, क्या आ रहा है उनके लिए नेक्स्ट 15 डेज में, 15 दिन कैसे रहेंगे, 15 दिनों के लिए उनको क्या जानने की ज़रूरत है। प्लीज़ गाइड कीजिए, मैसेजेस दीजिए। Thank you Bhole Baba. ARIES मेष राशि अगले 15 दिन। Your dreams need a practical plan. Okay. A new romantic cycle begin and nothing will come of this situation. Okay.
नेक्स्ट पंद्रह दिन जो है, फिफ्टीन डेज आप लोगों के लिए, माय गॉड ARIES, यहाँ पर ना डिवाइन आपको बिल्कुल वो डायरेक्ट मैसेज दे रहे हैं कि जो भी आप प्लानिंग कर रहे हो, अपने जो भी आपके ड्रीम्स हैं, जो भी आप करना चाहते हो अपनी लाइफ में, जिस भी एरिया को लेकर के जो भी आप फुलफिल करना चाहते हो, मैनिफेस्ट करना चाहते हो, अब ये वक्त आ गया है कि उनको मैनिफेस्ट करने के लिए आप एक्शंस लें अपनी लाइफ में, ठीक है। उनको लेकर के आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। धी मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी आप कुछ कर रहे हो ना, उसको लेकर के सिर्फ अभी आप सोच विचार कर रहे हो, ठीक है। और सोच विचार भी कैसे आ रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा निगेटिविटी अंदर आपके चल रही है, चीज़ें अभी बैलेंस नहीं है। आपको बहुत कुछ यहाँ पर अभी रिलीज़ करने की ज़रूरत है अपने दिमाग से, क्योंकि आपको यहाँ पर बोला जा रहा है इतना, अ, अगर आप, अम, ये जो भी आप इतना सोच रहे हो ना नेगेटिव, इससे हासिल कुछ होगा नहीं। नेगेटिव या फिर प्लानिंग भी अगर आप कर रहे हो, कहने का मतलब कि मैं ये, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, तो सिर्फ सोचने से कुछ हासिल नहीं होगा। उसके लिए आपको प्रैक्टिकली जो है चीज़ों को इम्प्लीमेंट, आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट करना होगा। कहने का मतलब एक्शंस लेने होंगे, ठीक है, डिसीजंस बनाने होंगे, चॉइसेस बनाने होंगे, उस तरफ आपको आगे बढ़ना होगा, ठीक है। अब ये जो नेक्स्ट फिफ्टीन डेज़ हैं, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि सिर्फ सोचने से काम नहीं बनेगा। जो भी आप अपनी लाइफ में करना चाहते हो, जिस तरफ भी आप आगे बढ़ना चाहते हो, जो भी आपके दिमाग में इस समय चल रहा है, उसको लेकर के एक्शन लीजिए, उसको लेकर के आगे बढ़िए, कुछ करना स्टार्ट कीजिए, ओके। हालांकि यहाँ पर a new romantic cycle begins है, तो येस कुछ लोगों के लिए उनके प्यार के रिश्ते को लेकर के भी हो सकता है, तो येस वहाँ पर भी मुझे बैलेंस आता हुआ दिखाई दे रहा है। बट यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि जो भी चीज़, चाहे रिलेशनशिप को लेकर के हो, चाहे वर्क को लेकर के हो, करियर को लेकर के हो, जो भी चीज़ आपकी लाइफ में बेसिकली जो है उसको लेकर के एक्शन आपको लेना पड़ेगा। सबसे फर्स्ट एक्शन आपका रहेगा। आपके इसी तरीके से बैठे बिठाए चीज़ें अपने आप मैनिफेस्ट नहीं हो जाएंगी। अगर आप, आपके ऐसे थॉट्स हैं कि ये सभी मैं सोच रहा हूँ, कर लूँगा, लेकिन डिवाइन आपको बोल रहे हैं आप शुरू करो, आप बिल्कुल सही दिशा में बढ़ रहे हो, आगे बढ़ो, एक्शंस लो, वहाँ पर आपको उसके ब्यूटीफुल रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अब ये वक्त आ गया है उसको लेकर के एक्शन लेने का। सोच विचार को छोड़ दो, अब जितनी करनी थी हो गई, अब उसको लेकर के एक्शन लो, डिसीजंस बनाओ, ठीक है। हम्म, ये वक्त जो है नेक्स्ट फिफ्टीन डेज अब एक्शंस लेने का है, ओके। जो भी आपके प्लान्स हैं उनको लेकर के सिर्फ माइंड में नहीं रखना है चीज़ों को। Thank you Bhole Baba, please बताएं। ARIES मेष राशि, जितने भी आपके बच्चे ARIES मेष राशि वाले देख रहे हैं, रहने वाले आपके बच्चे नेक्स्ट फिफ्टीन डेज प्लीज़ बताएं।
हैंग्ड मैन देखो, है ना? <laughs> ये आपकी एनर्जीज है और इसीलिए आपको डिवाइन बोल रहे हैं कि भाई ये सुनने की आपको ना इस समय ज़रूरत है नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में, कि अभी सोचने सोचने से ही काम नहीं बनेगा सिर्फ, ठीक है। अभी आपके दिमाग में बहुत कुछ चल रहा है, आइडियाज़ बहुत कुछ चल रहे हैं और डिवाइन आपको साफ यहाँ पे इंडिकेट कर रहे हैं कि सिर्फ सोचने से चीज़ें आगे नहीं बढ़ेंगी, उससे आपको कुछ भी रत्ती भर भी हासिल कुछ नहीं होगा। अब आपको एक्शंस लेने हैं, एक्शन लेने का वक्त आ गया है। माइंड स्पेस में क्या चल रहा है? ARIES मेष राशि, हाँ, नाइट ऑफ कप्स, एग्जैक्टली ये किसी के लिए ना कोई लव लाइफ को लेकर के, रिलेशनशिप्स को लेकर के भी है यहाँ पर, क्योंकि नाइट ऑफ कप्स आपका जो है ना माइंड स्पेस पे आया है। तो बेसिकली अगेन ये वो वही एनर्जीज है कि जो भी चीज़ आपके दिमाग में चल रही है, इंट्यूटिवली इस मैसेज को रिसीव करने की कोशिश कीजिए। दैट इज़ वाई मैं आपको बोलती हूँ कि भाई आप ना थोड़ा सा अपनी इंट्यूशन से कनेक्टेड रहिए मैसेजेस को रिसीव करने के लिए, तभी आपको सही गाइडेंस, सही मैसेजेस रिसीव हो पाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग जो हो ये नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में ना एक्शंस कुछ नहीं ले रहे हो, ठीक है, सिर्फ सोच रहे हो, सोचते जा रहे हो, सोचते जा रहे हो, ऐसे कर लेते हैं, वैसे कर लेते हैं, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, बट उनको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो डिवाइन आपको यहाँ पर बोल रहे हैं कि अब अगर आपका ऐसा विचार है कि पहले मैं ढेर सारी प्लानिंग कर लूँ देन एक्शंस लूँ, तो जितनी प्लानिंग आपने करनी थी वो हो चुकी है, ठीक है। अब जो है आपको थोड़ा सा अब इस चीज़ को लेकर के अपनी लाइफ में जिसे कहते हैं प्रैक्टिकली आगे बढ़ना है, ओके, एक्शंस लेने हैं। आपके एंसेस्टर्स पे, आपके एंसेस्टर्स जो हैं और वो आपके साथ हैं, बर्ड स्पिरिट आपकी जो है वो आपके साथ है, और ये बहुत बड़ा इंडिकेशन है अगर आपको क्रॉस दिखते हैं तो, ठीक है, क्रॉस अगर आपको दिखते हैं तो ये बहुत बड़ा इंडिकेशन है। और अगर आप किसी चीज़ को लेकर के डर रहे हो कि अगर मैं इस तरफ एक्शन लेता हूँ तो क्या ये सेफ रहेगा, तो येस वो श्योरिटी दे रहे हैं, आपकी स्पिरिट, स्पिरिचुअल टीम आपको श्योरिटी दे रही है कि येस ये बिल्कुल सेफ है, इसमें आपको कुछ भी हार्म नहीं होगा। तो इसीलिए इतना ज़्यादा सोच विचार मत करो, अब आगे बढ़ो, ठीक है, क्योंकि आपके मन में है आगे बढ़ना। ये जो भी चीज़ है, जिस जो ये चीज़ बेसिकली आपके दिल के बहुत करीब है, ठीक है, आपके इमोशंस इससे कहीं ना कहीं कनेक्टेड हैं। इमोशंस कनेक्ट होने का मतलब ये नहीं कि ये सिर्फ रिलेशनशिप ही है कोई या लव लाइफ को लेकर के।
ये कुछ भी हो सकता है, कोई करियर आपका पाथ ऐसा हो सकता है, कोई भी चीज़ ऐसी हो सकती है जो आपके दिल के बहुत करीब है, आप उसको लेकर के आगे बढ़ना चाहते हो पर कुछ फिर भी स्टक हो, ठीक है। तो ये इसलिए आपको यहाँ पर वो मैसेज दिया जा रहा है कि आगे बढ़ो, क्योंकि यहाँ पर वो रुकी हुई एनर्जी ही मुझे मिल रही है कि आप बस सोच सोच करके ही रह जा रहे हो नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में भी। लेकिन डिवाइन आपको बोल रहे हैं इस एनर्जी से बाहर आओ, ठीक है, एक्शन लो इस एनर्जी को लेकर के जो आपके दिमाग में चल रहा है ना, आपके मन में जो चल रहा है, आगे बढ़ो। ओके, <coughs> थैंक you Bhole Baba. Love relationship कैसे रहेंगे एरीज मेष राशि वालों के लिए? Six of swords, hmm, career, moon, health, health कैसी रहेगी? Seven of swords, spirituality, high high priest, okay, wow, blockage क्या होगी नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए? ब्लॉकेज क्या होगी एरीज वालों के लिए नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए? Okay, page of pentacle, hmm, okay, guidance क्या है एरीज मेष राशि वालों के लिए नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए? भोले बाबा। Empress, yes, okay, <laughs> knight of wands, या king of pentacles, okay, hmm, यहाँ पर जो है मुझे ना आपकी लव लाइफ रिलेशनशिप्स को लेकर के कुछ स्थिति बदलती हुई नज़र आ रही है, शिफ्ट्स होते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, चेंजेस आते हुए मुझे आपके रिलेशनशिप्स में, आपके लव लाइफ हो सकती है, अदर रिलेशनशिप्स हो सकते हैं, उनमें वो चेंजेस मुझे बदलाव आते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। अगर कोई भी समस्या चल रही है इस समय तो आपको बोला जा रहा है आपको सिचुएशन से नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में बाहर निकाला जाएगा, ठीक है, उन समस्याओं से आपको वहाँ से बाहर निकाला जाएगा, ठीक है, लेकिन उसके लिए आपको जो है प्रैक्टिकली चीज़ें करनी होंगी, आपको भी अपनी तरफ से कोशिश करनी होगी, आपको भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ना होगा। आप कहीं पर स्टक हो, ठीक है। आप किसी, किसी थॉट में, किसी बात को लेकर के मुझे ऐसी एनर्जीज मिल रही है कि कोई बात पकड़ के आप बैठे हुए हो रिलेशनशिप्स में। अभी आपका देखिए, आप अपने अकॉर्डिंगली देखिए, लव लाइफ की बात है आपकी या अदर रिलेशनशिप में कोई अदर कोई रिलेशनशिप है आपके पेरेंट्स के साथ या बच्चों के साथ या फिर फ्रेंड्स के साथ या स्पाउस के साथ या पार्टनर के साथ, जो भी है, तो आप देखिए किसी चीज़ को पकड़ के आप बैठे हो, ठीक है। तो आपको बोला जा रहा है आपको भी अपनी तरफ से कोशिश करना है उस चीज़ को रिजॉल्व करने की, ठीक है। बाकी जो है डिवाइन आपकी वहाँ पर मदद कर रहे हैं आपको सिचुएशन से बाहर निकालने में। ये नेक्स्ट फिफ्टीन डेज मुझे यहाँ पर वो एनर्जीज दिखाई दे रही है आप लोगों के लिए, ओके। और आ, अगर आप लोग यहाँ पर सिंगल्स हैं, सिंगल्स को अगेन यहाँ पर बोला जा रहा है कि अपने थॉट्स में शिफ्ट्स लेकर के आओ, ठीक है, क्योंकि आप शायद अभी खुद से ही रेडी नहीं हो सिंगल्स, ओके। अभी आपकी खुद की सोच, ये किसी पास्ट एक्सपीरियंस को लेकर के हो सकती है रिलेशनशिप में, या फिर ये आपके खुद के थॉट्स बने हुए हैं, ठीक है। आप जैसे खुद ही तैयार नहीं हो, आपके खुद के माइंड स्पेस में ना बहुत उलझन चल रही है, ओके। तो आपको सबसे पहले उसको क्लियर करने की यहाँ पर ज़रूरत है, ओके। उसको क्लियर करोगे, एक डिसीज़न बनाओगे, तभी लाइफ में आगे बढ़ पाओगे, ठीक है, तभी लाइफ में आगे बढ़ पाओगे। रिलेशनशिप्स को लेकर के जो लोग सिंगल्स हैं, मैं उनकी यहाँ पर बात कर रही हूँ, ठीक है। ये जो लोग ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप्स में हैं, मैरिड हैं, कपल्स हैं, अदर रिलेशनशिप्स, उनमें भी ये मैसेज जा सकता है, ठीक है, आपके लिए भी वो मैसेज हो सकता है। तो कहने का मतलब अपनी तरफ से थोड़ी कोशिश कीजिए, बाकी जो है डिवाइन आपको जो भी किसी सिचुएशन में अगर आप फंसे हुए हो, मतलब कहने का आप जो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हो, एक होता है ना कि हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं लेकिन सिचुएशन ठीक नहीं हो रही है, लेकिन यहाँ पर डिवाइन आपका साथ दे रहे हैं उस सिचुएशन से बाहर निकलने में, पर कोशिश आपको भी करनी होगी। यहाँ पे आपको भी अपनी तरफ से करनी पड़ेगी, क्योंकि आप क्या हो ना, आप पूरी तरीके से हाथ छोड़ करके बैठे हो कि ये जो मेरी प्रॉब्लम है, हे ईश्वर आपके हवाले है, मुझे नहीं करना है, ठीक है, जो है आप देखो, आप निकालो। लेकिन डिवाइन आपको यहाँ पर वो याद दिला रहे हैं, मैं तुम्हारे साथ तो हूँ, मैं तुम्हारे साथ हमेशा हूँ, लेकिन तुम्हें भी कुछ चीज़ों को रिजॉल्व करना है जो तुम्हारे अंदर हो रही हैं, चल रही हैं। उन थॉट्स को निकालो, उनमें चेंजेस लेकर के आओ, तो मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मतलब मैं तो कर ही रहा हूँ, लेकिन तुम्हें भी करने की ज़रूरत है, तभी तुम उस सिचुएशन से बाहर निकलोगे, ठीक है। तो ये पंद्रह दिन, पंद्रह दिन जो है नेक्स्ट फिफ्टीन डेज एरीज, अपने थॉट्स को थोड़ा क्लियर करने की ज़रूरत है, चीज़ों को रिलीज़ करने की ज़रूरत है। किसी की कोई बात आपको चुभ गई है या किसी एक बात को अगर आप पकड़ के बैठ गए हो तो माय डियर प्लीज़ उसे रिलीज़ कर दो, ओके, उसे रिलीज़ कर दो। बाकी डिवाइन है वहाँ पर, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं बातें इतनी तक बढ़ गई हैं कि वो चीज़ें रिजॉल्व नहीं होंगी, तो माय डियर यहाँ पर वो रिजॉल्व होंगी, डिवाइन है आपके साथ, ओके।
वो आपको इस सिचुएशन से बाहर निकालेंगे, बट इन थॉट्स को कैरी करके चलोगे तो नहीं, ओके। और यहाँ पर आपके लिए करियर को लेकर के मून की एनर्जीज है, तो माय डियर मून का कार्ड मुझे आपके करियर एस्पेक्ट में ना यहाँ पर थोड़ा सा ऐसा दिखा रहा है कि करियर थोड़ा आ, अच्छा नहीं रहने वाला है आ, आपका जो है आ, इन नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में। बट आपकी इंट्यूशन आपको, आपके पास ना वो सोल्यूशन है। मुझे कोई समस्या दिख रही है, कुछ प्रॉब्लम दिख रही है नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में आपके करियर में, जो भी आप करियर बिजनेस जो भी आप कर रहे हो, ठीक है, कुछ है जिस किसी समस्या में आप घिर रहे हो या घिरे हुए हो, तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि नेक्स्ट फिफ्टीन डेज सिर्फ आपकी इंट्यूशन है जो आपको सिचुएशन से बाहर निकालेगी, ओके। अपने सीक्रेट्स अपने तक रखिए, किसी और दूसरे तीसरे बंदे पर आपको विश्वास नहीं करना है। और आप जितना आप अपनी इंट्यूशन से कनेक्ट होंगे, अपनी इंट्यूशन को ना आपको उसको सुनना है। आपकी इंट्यूशन जो आपको बता रही है ना कि ये है या ऐसी स्थिति है या ऐसा करना है, तो उस पर डाउट मत लाओ, क्योंकि आपकी इंट्यूशन आपको बिल्कुल एक्यूरेट बता रही है इस वक्त में, ठीक है। और वही आपको इस सिचुएशन से बाहर निकलने में आपकी मदद करेगी। वो आपकी बेसिकली जो मैं एक ऐसा देख रही हूँ ना फोगी सिचुएशन आपके करियर में, उसमें से बाहर निकलने में, क्योंकि आपको क्लैरिटी नहीं मिल रही है वहाँ पर कहीं है, आप ये नेक्स्ट फिफ्टीन डेज करियर में कहीं स्टक हो, कोई थॉट हो सकता है, कोई सिचुएशन आ सकती है, कुछ भी, तो उसमें से बाहर निकालने में आपकी इंट्यूशन आपको मदद करेगी, क्योंकि सॉल्यूशन आपके खुद के पास है, खुद के पास है। यहाँ पर तीन चाबियाँ टंगी हुई हैं इस लेडी के, यहाँ पर तीन कीज़ हैं, ठीक है। तो सॉल्यूशन आपके पास है, पर आपको अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना है, वो आपके अंदर ही है, ठीक है। और आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आ, अपने अच्छी बुरी चीज़ों को, अपनी अच्छी बुरी चीज़ों को किसी के साथ शेयर नहीं करना है, ओके। बुरी चीज़ों का लोग आपका फ़ायदा उठाने वाले हैं, ठीक है, मतलब फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप ये बोल बोलोगे, अपनी कमियां गिनवा दोगे, अपनी वीकनेसेस बता दोगे इस वक्त में, तो आपके आसपास जो आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं ना, वो आपका फ़ायदा उठाएंगे उस सिचुएशन में, आपकी मदद तो करेंगे नहीं, ओके। <coughs> और अच्छी चीज़ है तो भी वो आपको जिसे कहते हैं, आपको आपके पाथ से हटाएंगे, समझ रहे हो। ये वक्त ना थोड़ा आप कुछ अनहेल्दी लोगों के सराउंडिंग है, आपके अनहेल्दी लोग, ठीक है, मतलब जो आपसे जलते हैं, आपको चीट करते कर सकते हैं, या फिर मैं कहूँगी जो जिनकी नीयत आपको लेकर के अच्छी नहीं है, जो आपसे जेलिस फील करते हैं, तो ऐसे लोग आपके इर्द गिर्द है। तो थोड़ा सा ना ये जो वक्त है, इस वक्त को केयरफुली लेकर के आपको अपनी लाइफ में चलना है, खास कर खास करके आपके करियर पाथ पर। और आपको यहाँ पर बोला जा रहा है किसी पर भी आंख मूंद करके आपको विश्वास नहीं करना है।
कोई भी सिग्नेचर वगैरह अगर आप कहीं करने जा रहे हो, कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने जा रहे हो, तो सबसे पहले खुद आप उसको क्लैरिफाई करेंगे, खुद आप उसको देखेंगे, चेक करेंगे। किसी दूसरे या थर्ड पर्सन को ले के ऊपर विश्वास करके आपको किसी काम को आगे नहीं बढ़ाना है। ओके, जितना हो सके अपनी इंट्यूशन पर ट्रस्ट रखिएगा, डिवाइन से कनेक्ट होइए, उनसे पूछिए, ओके, देन आगे बढ़िए। ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टाइम पीरियड है, तो इसमें मैं बोलूँगी कि कोई बड़े-बड़े डिसीजंस ना बनाएं इस वक्त में, ठीक है, क्योंकि ये वक्त थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है आपके करियर को लेकर के। ओके, और हेल्थ की बात करें, सेवन ऑफ सोर्ड्स की <laughs> एनर्जीज है हेल्थ को लेकर के। किसी चीज़ को ना लेकर के आप बहुत केयरलेस हो, केयरलेस हो रहे हो इन नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में ARIES. तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है अभी ना ये जो आप चोरी अपने साथ कर रहे हो ना, कि आपको पता है कि मुझे ये प्रॉब्लम या फिर इस चीज़ को ठीक करने की ज़रूरत है हेल्थ वाइज, मतलब मेरे, मेरी बॉडी के लिए, मेरी हेल्थ के लिए ये चीज़ अच्छी है और ये चीज़ बुरी है, लेकिन आप उसे ना इग्नोर कर रहे हो। तो आपको बोला जा रहा है कि ये पंद्रह दिन आपको इग्नोर नहीं करना है, उसको लेकर के एक्शंस लेने हैं। ओके, आप शायद ये सोच रहे हो कि मैं अभी चलो ये कर लेता हूँ, या फिर कोई अनहेल्दी डाइट को आप फॉलो कर रहे हो कि चलो ठीक है अभी कर लेते हैं, आगे उसको ठीक कर लेंगे, आगे ठीक कर लेंगे। तो अगेन मैं बोलूँगी डिवाइन आपको वही मैसेज दे रहे हैं कि अब ये सोचने का टाइम नहीं, अब एक्शन लेने का टाइम है। अगर इस वक्त पे अगर आप एक्शन नहीं लोगे तो आगे जा करके आपको प्रॉब्लम होने वाली है। तो इससे पहले कि वो प्रॉब्लम हो आपको, उस चीज़ को अभी ठीक कर लो। अभी वो कोई भी चीज़ हो सकती है, आपका चाहे डाइट हिला हुआ है, चाहे आपका रूटीन हिला हुआ है, चाहे आपका स्क्रीन टाइम ऐसा है कि या फिर आप नींद अच्छी नहीं लेते हो, पूरा रूटीन आपका ख़राब है, जो भी चीज़ है उसको यहाँ पर ठीक करने की ज़रूरत है। और आपको खुद को पता है, समझ रहे हो, जिस तरीके से आप यहाँ पर मुस्कुरा रहे हो ना, आपको खुद को पता है आप इग्नोर कर रहे हो, बहुत ही लाइट लेकर के चल रहे हो। तो डिवाइन यहाँ पर बोल रहे हैं इस चीज़ को लाइट मत लो। और थोड़ा सा ना आपके लिए ये भी एनर्जीज आ रही हैं कि ये वक्त में ना, ये वक्त में आप थोड़ा सा मेडिटेट कीजिए, ठीक है, डिवाइन से कनेक्टेड हुई है, थोड़ा सा मेडिटेट कीजिए, उससे आपको आपके मन को ना शांति मिलेगी, आपके अंदर शांति आएगी, आपके अंदर ठहराव आएगा, आपका फोकस बढ़ेगा, आपको पता चलेगा लाइफ में कि किस तरफ आगे बढ़ना है, वो क्लैरिटी आपको यहाँ पर मिलेगी। तो यहाँ पर ना थोड़ा आपको मेडिटेशन करने के लिए, और इस वक्त में आपको बोला जा रहा है मेडिटेशन कीजिए और अच्छी जगहों पर, अच्छी इन द सेंस कहने का मतलब रिलीजियस प्लेसेस पर विजिट कर सकते हो आप इस वक्त में, ठीक है, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ओके, वहाँ जाइए, थोड़ी देर बैठिए। अगर मैं कहीं दूर की भी बात नहीं कर रही हूँ, आपके घर के आसपास कोई मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा कोई है, चर्च है, वहाँ जाइए, थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए। वो आपके मन को शांत करने में, वहाँ का जो एनर्जीज है ना, वो आपके मन को शांत करने में आपकी मदद करेगी, क्योंकि इस वक्त में वो ज़रूरी है।
आपको वो क्लैरिटी मिलने की यस मुझे किस तरफ एक्शंस लेने हैं, कब कैसे आगे बढ़ना है, उसमें आपको बहुत मदद मिलने वाली है। ओके, और रही बात स्पिरिचुअलिटी की, तो यहाँ पर बहुत ही डायरेक्ट मैसेज है जो लोग स्पिरिचुअलिटी में हैं माय डियर, अगर आप किसी गुरु की वेट में हैं या फिर अगर आप किसी गुरु को मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो वो गुरु आपके लिए ये पंद्रह दिन में अवेलेबल है। ओके, किसी की तरफ अगर आपका थॉट जा रहा है, ठीक है, किसी की तरफ आप आगे बढ़ना चाहते हैं, किसी को अपना गुरु बनाना चाहते हैं या टीचर बनाना चाहते हैं, तो वो अवेलेबल हैं आपके लिए, ठीक है। उनकी तरफ आगे बढ़िए और अगर उनको लेकर के आपके मन में कोई डाउट्स हैं तो वो डाउट्स मत लाइए, क्योंकि वो आपके अंदर और आपकी लाइफ में बैलेंस लाने में बहुत मदद करेंगे, वो आपको बिल्कुल सही दिशा दिखाने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर एक गुरु की एनर्जीज मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है और आप में से कुछ लोग, ये कुछ लोगों के लिए गुरु जो है मैनिफेस्ट हो रहे हैं और कुछ लोग यहाँ पर एरीज, आप में से कुछ लोग यहाँ पर गुरु की भूमिका निभा रहे हैं। जो मैं यहाँ पर बोल रही हूँ ना कि डिवाइन के साथ कनेक्शन, तो येस जो लोग स्पिरिचुअलिटी में हैं, आप लोग कुछ तो ऐसा कर रहे हो, ठीक है, या तो किसी गुरु से कनेक्ट हो रहे हो या आप खुद के गुरु। देखिए दो चीज़ें होती हैं, या तो आप खुद के स्वयं के गुरु हैं या फिर आप किसी गुरु से कनेक्टेड हैं, या फिर आपकी लाइफ में कोई न्यू गुरु, कोई गुरु एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब उस चीज़ से होगा क्या, ये पंद्रह दिन, नेक्स्ट फिफ्टीन डेज जो है आपका कनेक्शन डिवाइन से बहुत स्ट्रांग हो रहा है, बहुत डाउनलोड्स आपको देखने को मिलेंगे, आपके भीतर का जो ज्ञान है, आपके अंदर का जो नॉलेज है ना, वो बाहर आने वाला है इस वक्त में आपको। आप और एक चीज़ और बता दूं, इस वक्त में आप प्रोटेक्टेड हो, बट फिर भी एक जिसे कहते हैं कि इस वक्त में जब आप मेडिटेशंस कर रहे हैं, कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं डिवाइन से, या फिर किसी भी तरह के रिचुअल्स वगैरह कुछ भी आप कर रहे हो, कुछ सीख भी रहे हो, तो एक अपने ऑरा को लॉक ज़रूर करके रखिएगा, अपनी तरफ से एक प्रोटेक्शन ज़रूर आपको लेनी है। ओके, हम्म। अच्छा, आपके लिए ब्लॉकेज क्या है नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में? My dear, page of pentacles की एनर्जीज है। ब्लॉकेज तो यही है कि सुन तो आप सब कुछ रहे हो, ये जो आपको बोला है कि उस तरफ एक्शंस लेने हैं, लेकिन एक्शन फिर भी नहीं ले रहे हो, ठीक है। ये एक आपके लिए लाइफ में, ए, ए, आपके लिए पंद्रह दिन में ये ब्लॉकेज है कि एक्शन लेना, उस तरफ आगे बढ़ना आपके लिए बहुत बड़ा एक, जिसे कहते हैं ना कि बहुत बड़ी बात होगी। पता नहीं क्या चीज़ है जो आपको रोक रही है। ओके, कुछ चीज़ है जो आपको अंदर से रोक रोक रही है, आप कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहे हो, कुछ डर है, भय है किसी चीज़ का, किसी तरफ आगे नहीं बढ़ रहे हो, इंट्यूशन को फॉलो नहीं कर रहे हो, कुछ है यहाँ पर, क्योंकि ये आपके लिए एक बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल है इस समय में, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है, देखो यहाँ पर भी ना ब्यूटीफुल, ये मुझे ना काफ नज़र आ रही है वाइट कलर की, <laughs> गाय का बच्चा होता है ना, बछड़ा, वो नज़र आ रहा है। कहने का मतलब आपकी इंट्यूशन बहुत आपकी ऑलवेज साथ रहेगी, बट आप हो कि आप अलग ही ख्वाबों में चल रहे हो, ठीक है, आप अपनी थॉट्स में चल रहे हो, आपके ऊपर ना थॉट्स बहुत हैवी हैं, तो इसीलिए भी आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि मेडिटेशन कीजिए ताकि आपको वो क्लैरिटी मिले, ठीक है। बहुत कुछ आपके माइंड में चल रहा है, आपकी इंट्यूशन आपको बिल्कुल करेक्ट बता रही है। अगर आप अपनी इंट्यूशन को फॉलो करोगे ना तो बिल्कुल सही दिशा में पहुँचने वाले हो। तो इस वक्त में अपनी इंट्यूशन को फॉलो कीजिए, ओके, क्योंकि यही है जो आपको एक्शन, मतलब ये जो आपके थॉट्स हैं ना, आपको एक्शन लेने से रोक रहे हैं, ओके। ओके, थोड़ा सा इस कार्ड के लिए और, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा गाइडेंस नहीं निकाल रही थी। हम्म, हम्म, wow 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 wow, ace of wand है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर आपको ना डिवाइन एक चीज़ और बोल रहे हैं विद दी एम्प्रेस कार्ड, आपके लिए गाइडेंस यही है कि पहली बात तो अपनी पावर को समझो। मैं जो आपको बोल रही हूँ आपके पास वो पावर है, आप उस तरफ एक्शंस लीजिए, ठीक है, आप आगे बढ़िए, आपको रुकने की या डरने की ज़रूरत नहीं है। आप जो थोड़े से अगर एफर्ट्स डालोगे उसके आपको बहुत ही ब्यूटीफुल रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है। अपने अंदर अपने ऊपर विश्वास रखिए, क्योंकि ये वक्त ना अब एक्शन लेने का है, ये वक्त स्टक रहने का नहीं है। मैं बोल रही हूँ ना कि आपको कोई चीज़ है जो आपको रोक रही है डिसीजन लेने से, कुछ जैसे बंदिश है, कुछ बंधा हुआ है, थॉट्स में बंधे हुए हो या किसी सोसाइटी या घर वालों की वजह से, मतलब कुछ है, आप डिसीजन नहीं बना पा रहे हो, एक्शन नहीं ले पा रहे हो या फिर आगे नहीं बढ़ रहे हो। अभी ये कुछ भी हो सकता है, आपके थॉट्स में है या फिजिकली आप मतलब आपके आसपास लोग आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। लेकिन आपको यहाँ पर डिवाइन बोल रहे हैं कि अब ये वक्त है अपनी पावर में टैप इन करने का, अब ये वक्त है आगे एक्शन बनाने का, आगे बढ़ने का, क्योंकि उसके आपको मैं बोल रही हूँ ना बहुत ही ब्यूटीफुल रिजल्ट्स मिलेंगे। लेकिन येस, ये आपके लिए, मुझे नहीं पता क्या चीज़ है ये, किस चीज़ में आप स्टक हो, लेकिन येस ये आपके लिए डिफिकल्ट है, ये आपके लिए चैलेंज है, ऑब्स्टेकल है आपके लिए बहुत बड़ा इस वक्त के लिए कि इस तरफ आप एक्शंस लें, ओके, क्योंकि आपके अंदर ना फुल वो कॉन्फिडेंस नहीं मुझे नज़र आ रहा है कि इस तरफ आप लो। लेकिन डिवाइन आपको बोल रहे हैं आप सेल्फ लव करो, सेल्फ सेल्फ केयर, ठीक है, अपने से प्यार करना, अपनी अपनी केयर करना, अपनी पावर में आना, तभी आप अपनी पावर में आ पाओगे, अपने आप को समझ पाओगे। मेडिटेशन करना, डिवाइन से कनेक्ट होना, नेचर से कनेक्ट होना, मेडिटेशन करना, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मैं बोल रही हूँ ना कि आपको क्लैरिटी तभी मिलेगी। और ये जो भी कर रहे हो आप, ये सिर्फ मैं एक्शन लेने की बात नहीं कर रही हूँ, सिर्फ एक्शंस तक चीज़ें सीमित नहीं है। ये जो भी आप एफर्ट डाल रहे हो ना, मेडिटेशन कर रहे हो, सेल्फ लव सेल्फ केयर जो भी कर रहे हो, अपने आप को समझ रहे हो, इतने इतने स्टेप्स भी ना आपको उसके ब्यूटीफुल रिजल्ट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे, वो आपको क्लैरिटी यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो प्लीज़ आप, आपको ना यहाँ पर इस गाइडेंस को फॉलो करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप बेसिकली देखा जाए तो एक ट्रांजिशन मोड में जा रहे हो, ठीक है, आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अब आपको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करना है चीज़ों को, ओके। ये वक्त अब है बिल्कुल एक न्यू स्टार्ट का, एक्शंस लेने का, आगे बढ़ने का, ओके। चलिए देख लेते हैं आपके लिए यहाँ पर एंजल्स की तरफ से क्या मैसेज है। एंजल्स ARIES मेष राशि वालों को क्या मैसेज देना चाहते हैं नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए।
आस्क योर एंजल्स. देखिए जिस किसी भी सिचुएशन में आप लोग स्टक्ड हो, आपको समझ में नहीं आ रहा, मैं बोल रही हूँ ना, आपकी इंट्यूशन आपको बता रही है, आपकी गाइड्स आपके साथ है, डिवाइन आपके साथ है, और यहाँ पर भी आ गया। देखिए वो आपको असिस्ट कर रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं, आपको पाथ दिखा रहे हैं, आपको क्लैरिटी दे रहे हैं। उनसे, उनसे पूछिए, उनसे क्वेश्चन कीजिए, उनसे मदद मांगिए और फिर अपने आप को ओपन रखिए, ठीक है। रिसीविंग मोड में रहिए, किसी भी तरीके से वो आपको, आपको मैसेजेस देंगे, रिसीव कीजिए और मैसेजेस वो थाउजेंड परसेंट देंगे, ओके। अपने, अ, किसी चीज़ में फंसे हुए हो, अपने एंजल से पूछो, वो आपकी मदद करेंगे। एंड येस, रिमेन पॉजिटिव। अगर किसी चीज़ में नेगेटिव हो रहे हो बहुत ज़्यादा, तो डिवाइन आपको यहाँ पर बोल रहे हैं कि पॉजिटिव रहो, नेगेटिव नहीं होना है बिल्कुल भी। जितना पॉजिटिविटी के साथ अपनी लाइफ में आगे बढ़ोगे उतनी ही क्लैरिटी आपको आपके माइंड में भी मिलेगी, ठीक है, और उसी स्पीड से फिर आप अपनी लाइफ में एक्शंस लोगे। एंड येस, जो मैंने आपको यहाँ पर बोला आपके करियर पाथ को लेकर के भी, कि कोई अगर आपको <clears throat> किसी तरीके से आ, किसी तरफ आगे बढ़ने के लिए बोल रहा है या कुछ भी करने के लिए बोल रहा है, तो किसी सेकेंड या थर्ड पर्सन की आपने नहीं ऐसे सुननी है, पहले और इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करनी है, गेट मोर इन्फॉर्मेशन, ओके। तो ये ये जो भी चीज़ है ना, ये जो भी चीज़ है, अगर आप उस पर ये इस गाइडेंस को फॉलो करते हो और उस पर आगे बढ़ते हो तो सक्सेस जो है वो आपको बिल्कुल मिलेगी। लेकिन ये तब है, ये सब आपके खुद के दिमाग की उपज है, मैं कहूँगी ये खुद आप खुद मैनिफेस्ट करोगे, क्योंकि अगर आप बिलीव करते हो तो, इफ़ यू बिलीव, ओके, अगर आप बिलीव करते हो और आप उस तरफ एक्शंस लेते हो तो सक्सेस फॉर श्योर है, उस तरफ आपको विक्ट्री ज़रूर मिलेगी, चाहे वो आपकी लाइफ का कोई भी एरिया हो, ठीक है। स्पिरिट की तरफ से देख लेते हैं आपको इन नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए आपके लिए और क्या मैसेजेस हैं। थैंक यू स्पिरिट, प्लीज़ बताएं एरीज मेष राशि वालों के लिए नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए और क्या उनको। Kinship, okay, community, your group, hmm, okay, oh my god, यहाँ पर मुझे ऐसी ऊर्जा मिली है अभी, कनेक्शंस, यस, एंसेस्टर्स। देखिए सबसे पहली बात तो एंसेस्टर्स आपके, आपके साथ हैं, हम्म, और आपको बोला जा रहा है कि कोई ऐसी किसी चीज़ में आप स्टक हो, जो एक लूप की तरह बन रही है, ठीक है, मतलब आप उसमें फंसे हुए हो, ओके, फंसे हुए हो, फंसे हुए हो। और ये पैटर्न कुछ लोगों के लिए बहुत पुराना हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, जैसे कहते हैं ना कि ये हमारे घर में हमारे बड़ों के साथ होती हुई आई है ये चीज़, ठीक है। अभी वो कोई थॉट पैटर्न हो सकता है या फिर स्पेसिफिक कोई एरिया को लेकर के कोई कोई भी चीज़ ये हो सकती है। तो मुझे उस चीज़ में आपके थॉट्स के द्वारा वो चेंजेस यहाँ पर होते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन उसके लिए आपको अपनी लाइफ में एक्शंस लेने हैं, क्योंकि यहाँ पर ये टेन नंबर का कार्ड है जो कि कंप्लीशन को बता रहा है। आपके एंसेस्टर चाहते हैं कि वो जो एक फेज चलता आ रहा है या फिर वो जो एक चीज़ नेगेटिव चीज़ चलती आ रही है ना, आप उसको ब्रेक करें और उसको हील करें। और बेसिकली ये आपका पर्पस भी है इस वक्त में, ठीक है। आप उस चीज़ को हील करने आए हो, उस चीज़ को ठीक करने आए हो, उस पैटर्न को ब्रेक करके आगे बढ़ने आए हो। वो कुछ है आपकी लाइफ में जो चल रहा है और इस चीज़ में आपकी जो एंसेस्टर्स हैं वो आपको पूरी तरीके से गाइड कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और आपको उनसे उस गाइडेंस को रिसीव करना है और उस तरफ आगे बढ़ना है। देखिए आपके साथ में आपके स्पिरिट गाइड्स बहुत हैं यहाँ पर, आपको एंजल नंबर्स, आपको फेदर्स या फिर इस तरह से मैसेजेस आपको साफ मिलते होंगे, डायरेक्ट मैसेजेस आपको मिलते होंगे, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर वो मैसेज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है और वो इस वक्त पे वो खुश हैं कि यस आप, आप ये काम, आप पर ना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दी गई है ये काम करने की और आपको उसे पूरा करना है, यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है। और जितना जितना आप उस चीज़ के पास जा रहे हो, उस पैटर्न को कंप्लीट कर रहे हो, उतना ही वो बहुत खुश हो रहे हैं। और यहाँ पर कुछ है जिसे आपको चेंज करने की ज़रूरत है। हम्म कुछ आपको अपने फ्रेंड सर्कल, अपने आसपास, मैंने बोला है ना कि कुछ है जो आपके आसपास, आपकी कम्युनिटी, आपका ग्रुप में कुछ ऐसे लोग हैं जो अनहेल्दी हैं, ओके, तो उनको लेकर के आपको थोड़ा अवेयर होने की ज़रूरत है। जो अच्छे लोग हैं, जो आपके हाईएस्ट गुड के लिए हैं, जो आपको मोटिवेट करते हैं, आपकी खुशी से खुश होते हैं, उनके साथ आगे बढ़ना है आपको। ये नेक्स्ट फिफ्टीन डेज ना थोड़ा सा इसमें चेंजेस लाने की ज़रूरत है। आपकी इंट्यूशन आपको एग्जैक्टली बता रही है कि कौन-कौन आपके आसपास है जो सही है और कौन-कौन है जो गलत है। उनको लेकर के अब आपको एक बहुत बड़े डिसीजंस बनाने हैं। उनसे जो, जो लोग या फिर जो भी कोई है आपके आसपास जो आपको सर्व नहीं करते हैं, आपकी इंट्यूशन आपको बता रही है, आपको पता है, उनसे डिस्टेंस मेंटेन करना है अब आपको, उनको रिलीज़ करना है और एक हेल्दी ग्रुप को मेंटेन करना है आपको, ठीक है। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और क्योंकि यहाँ पर कनेक्शंस है तो येस कनेक्शंस यहाँ पर जो मेन आ रहा है, आपको यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में आपके कनेक्शंस कैसे रहते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ना बेसिकली आपको एक रिसीविंग एनर्जीज में रहना है, ठीक है। पार्टनरशिप हो सकती है या फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट आप साइन कर रहे हो, दैट इज वाई मैं यहाँ पर बोल रही हूँ, ठीक है। पहले अच्छे से, अभी ये कॉन्ट्रैक्ट किसी भी तरीके का हो सकता है, ओके। ये आ, आ, मैरिज को लेकर के कहने का मतलब, या फिर करियर वाइज, बिजनेस वाइज कुछ भी हो सकता है। तो my dear यहाँ पे क्योंकि जनरल रीडिंग है ये, आपकी तरफ कोई कमिटमेंट भी आ रहा है, कोई कॉन्ट्रैक्ट, हालांकि यहाँ पर नेगेटिविटी की बात नहीं है क्योंकि यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जीज है जो मैं आपको बता ही रही हूँ कि कुछ अनहेल्दी भी है, ओके। तो आपको थोड़ा सा अवेयर रहने की ज़रूरत है यहाँ पर इन चीज़ों को लेकर के। हर किसी पर आंख मूंद करके विश्वास नहीं करना। आप श्योर हो, आपने नौ आपने अच्छे से जांच लिया है तो फिर आप आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि वो कमिटमेंट, वो पार्टनरशिप मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। लेकिन जो लोगों के आसपास मतलब अच्छे लोग नहीं हैं, या फिर आपकी इंट्यूशन आपको बता रही है कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है, यहाँ से वाइब्स अच्छी नहीं आ रही है, तो प्लीज़ इस वक्त में रुक जाएं। जब तक उस चीज़ के बारे में और नॉलेज नहीं ले लेते हैं तब तक आगे ना बढ़ें। यहाँ पर आपको ये बोला जा रहा है, ओके। तो यस my dear ARIES, ये थी आपकी रीडिंग। होप आप इससे कनेक्ट कर पाए हो, आपको इससे गाइडेंस मिली हो, मैसेजेस मिले हो, मिले हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिएगा। वाकई में यहाँ से गाइडेंस मिली है तो डिवाइन को थैंक यू बोलना बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, अपनों के साथ इस रीडिंग को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि अगर किसी के लिए इसमें गाइडेंस है तो वो उस तक पहुंच पाए। और दोबारा से आपको याद दिला देती हूँ कि 14 फरवरी से 14 फरवरी से जो है टैरो कोर्स स्टार्ट हो रहा है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। Okay, thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.